हाय एवरीवन, आज मैं आपको मॉडुलर किचन की जो ट्रॉली होती हैं, जिन्हें हम दराजे भी बोलते हैं, उनको क्लीन करना बताऊँगी। तो यहाँ पर देख सकते हैं मेरे यहाँ टोटल पाँच दराजे हैं, यानी कि ट्रॉली है। तो एक कटलरी सेट है, कटोरी का है, प्लेट्स थाली वगैरह का है और एक कढ़ाई का है। और साइड में आटा की ट्रॉली भी है, ये आप देख सकते हैं, इसमें टंकी रखी हुई है। तो इन्हीं को मैं आज क्लीन करना बता रही हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो इसमें जितने भी बर्तन थे मैंने इनको अलग एक टब में निकाल लिया है। तो अब ये जो दराजे हैं आप देख सकते हैं, इनमें पानी होने की वजह से काफ़ी खार जमा हो गई है। एक्चुअली में बहुत दिन से साफ़ नहीं हुआ है, एक साल हो गए हैं मुझे ये फर्नीचर बनवाए, तो मैंने इनको डीप क्लीन नहीं किया है। क्लीन तो किया है काफ़ी बार, लेकिन डीप क्लीनिंग नहीं किया। तो आज मैं डीप क्लीनिंग ही बताऊंगी और साथ में कुछ आपको ऐसे टिप्स दूंगी ताकि ये बाद में इतने ज़्यादा गंदे हो ही ना सके, क्योंकि मुझे भी अब काफ़ी एक्सपीरियंस हो गया है, पहले इतना जानकारी नहीं थी। तो सबसे पहले तो आपको क्या करना है कि जो आप चैनर देख रहे हैं ना, इसमें चैनर लगी हुई होती है, तो इसको आपको एक पत्ती दी हुई होती है, इसको आपको या तो ऊपर करना है या नीचे, अलग-अलग सिस्टम होता है दोनों सभी के में अलग-अलग। तो इसको मैंने नीचे इस तरह से प्रेस करना है और ये चैनर से खींचती चली जाएगी। तो इस तरह से हम इसकी बास्केट जो है ये अलग निकाल लेते हैं। ये देखिए, तो इसी तरह से हम सारी बास्केट निकाल लेंगे। तो इससे क्या है कि जो नीचे गंदगी हो गई है, तो पहले मुझे जानकारी नहीं थी, मुझे नीचे अखबार बिछा देना चाहिए था न्यूज़पेपर, जिससे गंदगी ना हो पाती, बट अब मैं ये करने वाली हूँ। तो इस तरह से हम सभी बास्केट्स को निकाल लेते हैं ताकि हम बहुत अच्छे से इसकी क्लीनिंग कर सकें। तो पहली बार जब बनती है कोई चीज़ तो उतनी जानकारी नहीं होती है, बाद में जानकारी हो जाती है। तो मैं आपके साथ कुछ टिप्स भी शेयर करूँगी। तो ये देखिए, मैंने सभी बास्केट इस तरह से हम निकाल लेंगे। तो मैंने नीचे की दोनों बास्केट निकाल ली है। तो देख सकते हैं कितना पानी आनी गिरा था, तो बहुत ख़राब हो जाता है फर्नीचर, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो बट हो गया, बट आगे इसमें याद रखूँगी। और ऊपर की भी मैं बास्केट निकाल लेती हूँ इस तरह से। तो फ़िलहाल मेरे पापा निकाल रहे हैं बास्केट। तो सारी बास्केट बहुत ईजिली निकल जाती हैं और लग भी जाती हैं। तो ये देखिए, मैंने सभी बास्केट निकाली हैं, एक मैंने नहीं निकाली है आटा की, मैं उसी में दिखाऊंगी। तो मैं यहाँ पर एक क्लीनर बनाना बता रही हूँ। मैंने पिछले वीडियो में टाइल्स के लिए बनाया था, ये बहुत बेस्ट क्लीनर है। तो यहाँ पर मैंने एक चम्मच लिया था बर्तन धोने वाला डिश वॉश और उसकी जस्ट डबल लिया था मीठा सोडा। दो चम्मच मैंने पानी डाला है, उसको हम अच्छे से मिक्स करके इसका एक पेस्ट बना लेंगे। और इसमें हम डालेंगे दो चम्मच नींबू का रस। तो मैं दोबारा इसलिए बता रही हूँ, जिन लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है तो उनको काफ़ी हेल्प मिल जाएगी। तो इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और अब हम इसमें एक से डेढ़ कप पानी मिला लेंगे। तभी हम इसको मिक्स करके इसमें थोड़ा सा पानी हम और ऐड कर लेते हैं ताकि ये बेस्ट क्लीनर बन करके तैयार हो जाए। ये देखिए, तो इसको हम एक स्प्रे बॉटल में भर लेंगे। तो इस दिवाली आप इसी क्लीनर से साफ़ सफाई कर ली करिए, फर्नीचर हो या टाइल्स हो, बहुत बढ़िया चमक उठेंगे। कॉलिन से ज़्यादा अच्छी होती है ये क्लीनर जो मैं बता रही हूँ। तो सबसे पहले तो आप नीचे देख सकते हैं कितनी गंदगी है। तो सबसे पहले तो इसकी हम जितनी भी धूल है ये सब एक कपड़े की मदद से निकाल देते हैं ताकि जितनी ऊपर ऊपर की गंदगी है, धूल है, वो सारी झड़ जाए, निकल जाए।
अब आपको क्या करना है कि इस तरह से स्क्रबर लेना है, ये जो ग्रीन वाला होता है ना, तो इस तरह ये वाला लेना है आपको साइड। और ये जो मैंने आपको क्लीनर बनाना बताया है, इसको आपको अच्छे से स्प्रे करना है। तो ये बहुत ही बेस्ट क्लीनर है, इसमें जो सोडा है, नींबू है, ये एकदम जमी हुई गंदगी को भी निकाल देता है। तो ये जो ग्रीन वाला पार्ट है, इसको आपको हल्के हल्के हाथों से इस तरह से रगड़ते जाना है। आपको स्टील वाला नहीं लेना है, वरना स्क्रैचेस आ जाते हैं फर्नीचर में। तो इससे स्क्रैचेस नहीं आते हैं और थोड़ा बहुत जो गंदगी जम गई है वो भी आसानी से निकल जाती है। तो इसको हम हल्के हल्के हाथों से सभी जगह अच्छे से रगड़ते जाएंगे क्लीनर डाल करके। तो ये देखिए इसमें detergent sorry liquid dish wash था, इस वजह से झाग भी देने लगा है हल्का हल्का सा। तो अब हम इसको कपड़े से क्लीन कर लेंगे। तो ये यहाँ फर्नीचर में मैं बता दूँ कि पानी से आपको साफ़ नहीं करना है, वरना फर्नीचर ख़राब हो जाएगा और तुरंत ही आपको कपड़े से पोंछना है, गीला नहीं रहना चाहिए। तो फर्नीचर का रख रखाव भी बहुत ज़रूरी है। तो ये वुडन का है इसलिए। तो अब हमने इसको यहाँ पर ये जो फॉर्म वाला एरिया है, एक बार हम इससे अब क्लीन कर लेंगे ताकि जो शाइनिंग होनी चाहिए वो शाइनिंग आ जाए और थोड़ा बहुत साफ़ सफाई रह गई हो तो वो भी सारी हो जाएगी। तो इसको दोबारा शिफ्ट में हम एक बार फॉर्म वाले एरिया से साफ़ कर लेंगे सभी जगह। तो आप चाहे तो एक बार कपड़े से भी साफ़ कर सकते हैं। तो ये देखिए काफ़ी अच्छे से साफ़ हो गया है। जो किनारे आप स्पॉट देख रहे हैं ना, ये फेविक्विक के स्पॉट हैं जो फर्नीचर वालों ने लगा दिए थे, तो ये अभी नहीं छूटे हैं इससे। तो ये देखिए क्लीन हो गए। तो इस तरह से मैं दूसरी ट्रॉली भी साफ़ कर लेती हूँ। ये देखिए मैंने दूसरी ट्रॉली भी साफ़ कर ली है, तो काफ़ी क्लीन हो गए। मैं आपको लाइट ऑन करके दिखा देती हूँ। शाइनिंग आ चुकी है और जितनी गंदगी थी वो सारी ख़त्म हो गई है। अब हमने जो आटा की ट्रॉली थी उसको मैंने नहीं निकाला था। एक्चुअली मैं आपको ऐसे ही बता रही हूँ, बहुत से लोगों को निकालते नहीं बनता है तो इसी तरीके से, लेकिन उतनी अच्छी क्लीनिंग नहीं हो पाती है। तो इस तरह से मैंने यहाँ पर एक झाड़ू ली है और झाड़ू से मैं आसानी से हाथ मेरा चला जाएगा। तो इस तरह से मैं जितनी भी अंदर इसकी धूल है या जो डस्ट वगैरह है वो मैं निकाल देती हूँ, क्योंकि आटा वगैरह गिर ही जाता है थोड़ा बहुत कोशिश करने पर। अगर मैं न्यूज़पेपर बिछा देती तो ये प्रॉब्लम नहीं होती मुझे। तो मैं सभी पहले तो झड़ा देती हूँ जितनी भी डस्टिंग है। ये देखिए सारी डस्टिंग निकल गई है। अब आपको क्या करना है कि आपको एक कपड़ा लेना है और कोई भी एक स्पैचुला ले लीजिए। तो मैंने यहाँ पर एक स्पैचुला लिया हुआ है, तो आप चाहे तो डंडा भी ले सकते हैं, छोटी सी डंडी ले सकते हैं। तो उसकी मदद से यहाँ पर हाथ नहीं जा पाएगा ना हमारा, तो इस वजह से हम इसको इसकी मदद से सारी जितनी डस्टिंग है उसको हम निकाल लेंगे। जमी हुई गंदगी है तो उसको हम निकाल लेते हैं। इसमें थोड़ा सा दिक्कत हो जाती है, हाथ नहीं जा पाते हैं अंदर तक। तो ये मैंने एक तरीका निकाला है इसको इस तरह से। तो इस तरह से जितनी भी डस्टिंग है इसको हम बाहर कर लेते हैं। और हमने डस्टिंग बाहर करने के बाद सारी डस्टिंग बाहर निकाल दी है डस्ट को। और फिर से मैं एक बार गीला कर लिया मैंने कपड़ा, ताकि थोड़ा बहुत जो जम जाती है, निकली नहीं है गंदगी, वो भी निकल जाएगी। तो इस तरह से सारी जमी हुई गंदगी निकल आई है। जहाँ पर हाथ नहीं जाता है तो उस वो भी निकल गया है। अब यहाँ पर नीचे मेरा हाथ चला जाएगा, तो जो साइड में आप देख रहे हैं तो मैंने यहाँ पर क्लीनर डाला है।
और फिर मैं एक कपड़ा लूँगी और यहाँ पर भी मैं क्लीन कर लेती हूँ। तो अगर ये ट्रॉली भी मैं निकाल लेती तो बहुत आसानी से काम हो जाता, बट मैंने कहा एक आपको मैं इस तरीके से भी दिखा देती हूँ। तो ये देखिए काफ़ी क्लीन हो गई है। इस तरीके से आपने सारी ट्रॉली को साफ़ कर लेना है। तो ये तो हमेशा हम लोग नहीं निकाल सकते हैं, तो आप बीच बीच में इस तरीके से साफ़ करते जाएं। और दिवाली बड़ा फेस्टिवल होता है तो इसलिए एक बार ज़रूर आप सारी बास्केट बाहर निकाल करके अच्छे से क्लीनिंग कर लें। तो अब मैं सभी जगह इस क्लीनर से जहाँ जहाँ रह गया है तो इससे कर लूँगी सफाई, ताकि ये बास्केट जो है यहीं पर अच्छी क्लीन हो जाए। तो ये देखिए ये जो ट्रॉली है मैंने यहीं पर बिना निकाले इसको क्लीन कर लिया है। तो ये मैं बहुत अच्छी तो नहीं कह सकती, बट काफ़ी हद तक क्लीन हो गई है। तो इसी तरह से हमने ये सभी दराजे साफ़ कर लिए हैं। अब हमने जो अलग बास्केट निकाल करके रखी थी तो मैं वहाँ पर आपको कुछ टिप देना चाहूँगी। ये जो कटलरी वाला सेट होता है, आप लोगों की हो सकता है इस तरीके की बास्केट हो, तो इसमें क्या है खार जमा हो जाती है पानी की, जंग जैसी लग जाती है अगर उसकी थोड़े दिन तक क्लीनिंग ना किया है। तो मैं एक आपको यहाँ पर पेस्ट बना रही हूँ, ये देखिएगा सारी खार ख़त्म कर देगा और जंग वगैरह भी ख़त्म कर देगा। तो एक चम्मच मैंने यहाँ पर डिटर्जेंट पाउडर लिया है, एक चम्मच लिया है मैंने मीठा सोडा, खाने वाला सोडा, और मैं यहाँ पर दो चम्मच डाल रही हूँ विनेगर, यानी कि जिसको सफ़ेद सिरका भी कहते हैं। तो इससे जो जंग वगैरह है वो ख़त्म हो जाती है। आप चाहे तो नींबू का रस भी मिला सकते हैं अगर बाई चांस नहीं है विनेगर तो, और इसको आप अच्छे से मिक्स कर लीजिए। तो ये जो पेस्ट है ये आपकी उस तरह की बास्केट को साफ़ करने के लिए बहुत बढ़िया है, जहाँ पर जंग लग गई हो या खार जमा हो गई हो। तो आप देख सकते हैं ये बास्केट में काफ़ी खार सी जमा हो गई है, बहुत दिन से क्लीनिंग नहीं हुई थी इसको, महीने दो महीने से मैंने नहीं साफ़ किया है। तो अब मैं इसको आपको साफ़ करके दिखा रही हूँ इसी पेस्ट से। तो मैंने ये ग्रीन वाला स्क्रबर लिया है और इस ये जो पेस्ट है आपको सभी जगह हल्के हल्के हाथों से इसको आपको लगा देना है। तो इसको लगाने से क्या है कि जितनी खार है वो अपने आप निकल जाएगी और जो जंग जैसी लग गई है वो भी सब ख़त्म हो जाएगी। तो आपको सभी जगह इसको अच्छे से अप्लाई कर देना है, अच्छी तरह सभी जगह लग जाना चाहिए ये पेस्ट। हम इसको लगा लेते हैं। तो मैंने इसको पूरे कटलरी बास्केट में अच्छे से अप्लाई कर दिया है। अब मैं इसको पाँच दस मिनट के लिए रेस्ट के लिए छोड़ देती हूँ ताकि जो पेस्ट है अपना वर्क कर सके। जब तक मैं दूसरी बास्केट इसको क्लीन कर लेती हूँ, इसको मैं छोड़ देती हूँ रेस्ट के लिए।
अब ये जो दूसरी बास्केट है, कुछ आप लोगों की हो सकता है बास्केट इस तरीके की हो। तो यहाँ पर मैंने जो क्लीनर बनाया था उसको मैं ग्रीन स्क्रबर में लगा करके इसको साफ़ करूँगी। तो इससे बहुत अच्छे से साफ़ होता है और जो खार जैसी नहीं कहेंगे लेकिन गंदगी होती है, जो चिकनाहट होती है वो जम जाती है, वो भी इससे क्लीन हो जाती है और इसमें बढ़िया शाइन आ जाती है। तो मैंने ये क्लीनर ना बना करके रख लिया है, तो मैं पूरी सफ़ाई में इसी का यूज़ करने वाली हूँ। तो मैंने आपको टाइल साफ़ करना बताया था इससे। तो ये देखिए इस तरह से हम इसको सभी पूरी बास्केट को साफ़ कर लेंगे। तो इसी से हम जो बाहर का एरिया है वो भी हम साफ़ करेंगे। अब इस स्क्रबर को हम एक बार पानी में वॉश कर लेंगे ताकि ये अच्छे से इसकी जितना भी डिटर्जेंट है वो सारा निकल जाए। और जो फोम वाला एरिया है ना, अब हम उससे एक बार पोंछ लेते हैं। तो आप चाहे तो कपड़े से भी इसको पोंछ सकते हैं ताकि इसमें जितना भी डिटर्जेंट लगा हो वो सारा निकल जाएगा। तो हमारी जो बास्केट है इसकी जितनी स्टील की, ये बिल्कुल क्लीन हो चुकी हैं, काफ़ी शाइन करने लगी हैं। तो मैं भी आपको दिखा रही हूँ पास से। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी जो बास्केट है बहुत बढ़िया क्लीन हो गई है और ये जो पार्ट है ये भी काफ़ी अच्छे से क्लीन हो चुका है। ये देखिए इसमें काफ़ी शाइन आ गई है। तो इस तरह से हमने सभी जितनी भी ट्रॉली थी, बास्केट थी, सभी को मैंने क्लीन कर लिया है। ये देखिए, तो इस तरह से हम चारों क्लीन कर लेते हैं। अब इनको हम फिट करेंगे तो इनको जिस तरह हमने निकाला था आपको एक बार अच्छे से देख लेना है किस तरह निकाला था। जिस सेम प्रोसीजर में निकाला था आपको उसी तरह से इन दोनों चैनल में इनको फंसाना है। ये देखिए इस तरह से, और इसको हल्के हाथों से प्रेस कर देना है। तो इसको आपको सेट करना होगा, एक बार में हो सकता है कि ना आए तो आपको मतलब अच्छे से इसको फिट करना होता है। जैसे ही फिट हो जाएगी तो ये अंदर इस तरह से सेट हो जाएगी। तो इस तरह से हम दूसरी ट्रॉली भी फिट कर लेते हैं। और हमने नीचे वाले पार्ट में आप देख सकते हैं मैंने पेपर बिछा दिया है ताकि अब जितनी भी गंदगी जाएगी नीचे, पानी वगैरह जम जाएगा जो भी है, तो वो फर्नीचर में नहीं जाएगा, सीधे न्यूज़पेपर में जाएगा। और इतना हाथ हमारा आसानी से चला जाता है कि हम न्यूज़पेपर आसानी से निकाल सके, तो हम निकाल भी लेंगे और फिर से इसको बिछा भी देंगे, तो अब इतनी ज़्यादा गंदगी नहीं होगी। तो इस तरह से हम सभी बास्केट्स फिट कर देते हैं।
तो ये देखिए चारों हमने बास्केट जो है फिट कर दी हैं। तो इस तरह से आप इन दराजों की या ट्रॉली की सफाई कर सकते हैं। ये देखिए। तो गाइज़ उम्मीद है कि आज का वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर करिएगा। फिर मिलते हैं अपने अगले वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।